चलो देखो, बात करेंगे Saffron Cultivation की। सैफरॉन को क्या कहते हैं भाई हिंदी में? केसर। केसर का क्या इस्तेमाल है हम सबको पता है, हम सबके घरों में केसर कभी ना कभी आया होगा और अभी भी रखा ही होगा। और उसका क्या इस्तेमाल किया जाता है आप अपने मम्मी पापा से पूछ लेना, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। हम तो यहाँ पर ये चर्चा करेंगे कि सैफरॉन की खेती, kesar ki kheti की कैसे जाती है और कहाँ पर इसकी खेती होती है वो देखो। सैफरॉन मिलता कहाँ से है? अगर आपने सैफरॉन का फूल देखा हो, उसका फ्लावर देखा हो, तो आपको सैफरॉन उसमें क्लियर कट नज़र आ जाएगा, बिल्कुल साफ साफ उसमें आपको सैफरॉन दिखाई देगा। ये आप देख सकते हैं, यह है सैफरॉन का फूल। सैफरॉन का फूल कैसा होता है भाई? पर्पल कलर का होता है, ठीक है, थोड़ा सा इसमें ब्लू कलर भी है, मतलब पर्पल ब्लू शेड है, और कहीं कहीं पर थोड़ा बहुत इसके अंदर वाइट कलर भी देखा जाता है, मतलब पूरा वाइट नहीं होता लेकिन पर्पल ब्लू कलर का एक कॉम्बिनेशन रहता है और थोड़ा बहुत इसके अंदर वाइट कलर के स्पॉट्स भी देखे जाते हैं। ये इसके फूल की बिल्कुल पहचान है, आप इसके फूल को दूर से देखकर पहचान सकते हो कि भाई वो सैफरॉन का फूल है। इस सैफरॉन के फूल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, नॉर्मल एक जो फूल रहता है, एक फ्लावर अगर मैं यहाँ पर बना दूं तो उसके अंदर क्या होता है, एक टिपिकल फ्लावर अगर हो तो वो कुछ ऐसा होगा, ऐसा ही रहता है भाई एक टिपिकल फ्लावर। ये जो मैंने बनाई है भाई, ये क्या है, इसकी सीपल पीटल्स जो भी मान लीजिए, यहाँ पर ये एसेसरी होल्स हैं। तो यहाँ पर ये जो है आपके पर्पल ब्लू वाइट कलर का जो कॉम्बिनेशन के हैं, ये क्या है भाई, इसके सीपल है। चाहो तो इनको पीटल भी कह दो, ये ज़रूरी नहीं है कि वो सीपल है कि पीटल है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वाले पार्ट, यानी कि जो इसके रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो। अब इसके रिप्रोडक्टिव पार्ट में ये दो हैं, क्या क्या भाई, एक तो होगा फीमेल। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हमको पता है तीन चीज़ें होती हैं। सबसे टॉप का जो पोर्शन होता है इसको कहते हैं स्टिग्मा, उसके बाद सबसे लास्ट वाला जो रहता है उसको कहते हैं ओवरी, और स्टिग्मा और ओवरी के बीच में ये जो पोर्शन आप देख रहे हो इसको कहते हैं स्टाइल, ठीक है। और मेल की अगर हम बात करें, मेल में बेसिकली तीन चीजें होती हैं। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये जो आपको दिख रहा है ये होता है, इसको हम लोग कहते हैं एंथर, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हो इसको कहते हैं फिलामेंट। और एंथर और फिलामेंट ये दोनों आपस में जुड़े होते हैं इस पॉइंट पर, जिसको हम लोग कह देते हैं कनेक्टिव। अब इतने सारे पार्ट में से हमारा केसर कौन सा है? ये सीपल पीटल, ये हमारा केसर है क्या? नहीं है। ये जो हमारे मेल पार्ट है वो हमारा केसर है क्या? वो भी नहीं है। तो केसर क्या है? केसर है आपका ये जो आपको रेड कलर का दिख रहा है, जो आपको ऑरेंज कलर का दिख रहा है, रेड ऑरेंज भगवा कलर का जो आपको दिख रहा है ना, यही है केसर।
यही है सेफ्रॉन। तो ये एक्चुअल में है क्या, क्वेश्चन यहाँ से बड़े पूछे जाते हैं कि सेफ्रॉन एक्चुअल में क्या है, किस पार्ट को ही हम लोग सेफ्रॉन कहते हैं। उसका जो फीमेल वाला पार्ट है, फीमेल वाला पार्ट बेसिकली वहां पर हम कहें स्टिग्मा, ये जो स्टिग्मा वाला पार्ट है ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सेफ्रॉन कहते हैं। यानी कि जो फीमेल पार्ट है उस फीमेल पार्ट को ही हम लोग सेफ्रॉन के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई कि सेफ्रॉन कहते किसे और सेफ्रॉन मिलता कहाँ से। सेफ्रॉन मिलता है उसके फ्लावर से, और फ्लावर में कौन सा पार्ट सेफ्रॉन कहलाता है, स्टिग्मा वाला पार्ट, जो फीमेल वाला पार्ट है वही सेफ्रॉन कहलाता है, वही केसर कहलाता है। तो देखो भैया आगे बढ़े, बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, जैसे हम हमेशा शुरू करते हैं, पहले हम बॉटनिकल नेम से शुरू करते हैं कि भाई इसका बॉटनिकल नेम क्या है। <clears throat> क्या होता है भाई सेफ्रॉन का botanical name? Crocus sativus, Crocus sativus. ठीक है, ये जो बॉटनिकल नेम है ये कल्टीवेटेड का है, बाकी वाइल्ड स्पीसीज भी इसकी पाई जाती है, उनसे हमें कोई लेना देना नहीं। जो कल्टीवेटेड स्पीसीज है उनका बॉटनिकल नेम क्या है, क्रोकस सटाइवस। फैमिली क्या है इसकी, इरिडिएसी। फैमिली है इसकी इरिडिएसी। चलो भाई फैमिली हो गई इरिडिएसी। क्रोमोसोम नंबर इसके अंदर कितने हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। देखो क्रोमोसोम नंबर, क्रोमोसोम नंबर इसमें पाए जाते हैं two N equals to twenty four. तो ये कहने के लिए तो टू एन है क्योंकि ज़्यादातर हम टू एन से ही डिनोट करते हैं, लेकिन अंदर झांक करके देखोगे तो ये आपको ट्रिप्लॉइड मिलेगा, यानी कि यहाँ पर two three X equals to twenty four है। ये कैसा है भाई, ट्रिप्लॉइड है। और आपको पता है ट्रिप्लॉइड जो होते हैं वो कैसे होते हैं, स्टेराइल होते हैं। ठीक है, इसलिए इसके अंदर सीड फॉर्मेशन होता ही नहीं है। इसलिए अगर आपसे कोई पूछे सेफ्रॉन के सीड कैसे होते हैं, तो उससे कहना भाई सेफ्रॉन में सीड होते ही नहीं है, क्योंकि सेफ्रॉन ट्रिप्लॉइड स्टेराइल है, इसलिए उसमें सीड फॉर्मेशन नहीं होता। तो यहाँ पर जब सीड नहीं बनते तो फिर उसका प्रोपागेशन कैसे होता है भाई? ऑब्वियसली बात है, जब सीड नहीं बनेंगे तो यहाँ पर सीधी सी बात है इसका जो रिप्रोडक्शन होगा वो सेक्सुअल तो नहीं होना, मतलब यहाँ पर जो प्रोपागेशन होगा, जो हम खेती करेंगे वो किसी ना किसी वेजिटेटिव पार्ट से ही करेंगे, किसी ना किसी वेजिटेटिव पार्ट से ही करेंगे। इसी वेजिटेटिव पार्ट से हम लोग इसका प्रोपागेशन करेंगे, इसकी खेती करेंगे। तो वो वेजिटेटिव पार्ट कौन सा है? इसकी जो रूट है वो मॉडिफाइड स्ट्रक्चर बनाती है जिसको हम लोग कहते हैं कॉर्म। अगर आपने इसका प्लांट देखा हो, उसका डायग्राम देखा हो, तो उसमें आपको पता चलेगा। ये देखो भाई, ये है सेफ्रॉन का कंप्लीट प्लांट। यहाँ पर आप देखोगे, ये देखिए, ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, इसी को कहते हैं हम लोग क्या, कॉर्म।
ये कॉर्म ठीक वैसा ही है। वैसे देखो बहुत कम लोगों ने सेफ्रॉन देखने को नहीं मिलता, उसका प्लांट कहाँ देखने को मिलेगा। तो इसके आप ऐसे समझ सकते हो, आपने अगर प्याज देखी हो कभी, ऑनियन देखा हो, तो सेम टू सेम प्याज जैसा, ऑनियन जैसा ही दिखता है। अगर मैं यहाँ पर ये फोटो को हटा दूँ और मान लीजिए मैं आपको प्याज पढ़ाना शुरू कर दूँ, ऑनियन पढ़ाना शुरू कर दूँ और उसमें मैं ये फोटो लगा दूँ, तो कोई भी पहचान ही नहीं पाएगा कि ये प्याज नहीं है। सबको देखने में लग रहा है कि भाई ये ऑनियन जैसा है, ऑनियन जैसा है, लेकिन ये ऑनियन नहीं है। ये क्या है भाई, कॉर्म है। और किसके कॉर्म है? केसर के, सेफ्रॉन के कॉर्म है ये, ठीक है। इन्हीं का यूज किया जाता है। ये जो कॉर्म है ना, यही इसके वेजिटेटिव पार्ट है, यही है इसके वेजिटेटिव पार्ट, इन्हीं से खेती की जाती है। <coughs> आगे बढ़ते हैं, चलो। <clears throat> अब देखो ओरिजिन की अगर मैं बात करूं यहां पर, <clears throat> इसका ओरिजिन वैसे माना जाता है ग्रीस। कहते हैं कि भाई ग्रीस से इसकी खेती शुरुआत हुई थी, ग्रीस इसका ओरिजिनेटिंग सेंटर है, मतलब इसका ओरिजिन जो हुआ था ग्रीस में हुआ था। लेकिन आज की डेट में अगर बात की जाए तो पूरी दुनिया में इसकी खेती की जाती है, खास करके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डे हैं, सॉरी जो आपके डे नहीं, हाँ जो आपके <laughs> कंट्रीज़ हैं उनकी बात कर रहे हैं, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट में जैसे कि आपका इटली आता है, ठीक है, स्पेन है, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, और इटली हो गया, इस ईरान है, इसके अलावा अपना इंडिया है, और भी कुछ देश हैं। आपको तो इंडिया पर फोकस करो कि भाई हमारे इंडिया के अंदर भी सेफ्रॉन की खेती की जाती है, केसर की खेती की जाती है। अब अगर मैं इंडिया के अंदर ही फोकस करूं तो इंडिया के अंदर इस केसर की खेती कहाँ की जाती है? देखो इंडिया के, मैं अगर सेफ्रॉन की खेती की बात करूँ ना तो इसमें सबसे बड़ा जो कॉन्स्टेंट है, जो सबसे बड़ी रुकावट है वो यही है, और वो है क्लाइमेट, कि इसकी खेती सब जगह नहीं कर सकते, इसके लिए स्पेसिफिक क्लाइमेट की रिक्वायरमेंट होती है, वो क्लाइमेट अभी बताएंगे आपको। तो इंडिया के अंदर मेनली इसकी जो खेती होती है वो जम्मू एंड कश्मीर में होती है और हिमाचल प्रदेश में होती है। ये दो मेजर स्टेट हैं इंडिया के जहां पर इसकी खेती होती है, जम्मू कश्मीर में और हिमाचल प्रदेश में। जम्मू कश्मीर में भी अगर मैं बात करूँ ना तो एक नाम आप लोगों ने सुना होगा, वो है पेम्पोर। पेम्पोर, क्या कहने इस पेम्पोर के, ये पेम्पोर जाना ही सेफ्रॉन के लिए जाता है भाई, नोन फॉर दी सेफ्रॉन। अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे ना पेम्पोर कश्मीर, तो आपको उसमें सिटी का फोटो वोटो नहीं आएगा, उसमें आपको बस खाली खेत दिखाए जाएंगे जिसमें केसर ही केसर होगा। मतलब ये जो पेम्पोर है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, एक्चुअल में कश्मीर में आता है, ये कश्मीर में ही आता है पेम्पोर। ये पूरी तरह से सेफ्रॉन के लिए ही जाना जाता है। इसको ना सेफ्रॉन टाउन भी कहते हैं, पेम्पोर को सेफ्रॉन टाउन भी कहा जाता है कश्मीर का, saffron town of the Kashmir. इसको ना सेफ्रॉन बाउल भी कहते हैं, जैसे राइस राइस बॉल होता है, बीट बॉल होता है, ऐसी सेफ्रॉन बाउल कहा जाता है इसको कश्मीर का।
जो एग्रीकल्चर हेरिटेज सिस्टम है ना, globally important agriculture heritage system, इन्होंने इसको रिकॉग्नाइज भी किया है इस पेम्पोर को। Globally important agriculture heritage system ने रिकॉग्नाइज किया है इसको, किसको? पेम्पोर को। Recognised as the saffron heritage, saffron heritage of Kashmir. तो इसका इंपॉर्टेंस बहुत है भाई पेम्पोर का। Globally important agriculture heritage system ने इस पेम्पोर को रिकॉग्नाइज किया है as a saffron heritage of the Kashmir. तो ये तो मेन है पेम्पोर। पेम्पोर के अलावा और भी काफ़ी सारी जगह है, जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पर तो एक है आपका किश्तवाड़ है, किश्तवाड़ है। एक आपने पुलवामा सुना होगा, ऑलमोस्ट सभी लोगों ने सुना होगा, ये वही जगह है जहाँ पर हमारे जवानों को शहीद किया गया था। पुलवामा हो गया। पुलवामा के अलावा यहाँ पर आपने एक बड़गांव सुना होगा, बड़गांव, ये बड़गांव भी आपका कश्मीर के अंदर ही है। हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो कुल्लू, किसने नहीं सुना भाई कुल्लू? <laughs> किस और किस नाम किस काम के लिए कुल्लू सुना जाता जाता है वो आपको भी पता होगा। जब आपकी शादी हो जाएगी तो देखना सबसे पहला डेस्टिनेशन पॉइंट यही होना है, कुल्लू मनाली। तो कुल्लू हो गया भाई। इसके अलावा चंबा, ओए होए क्या तो जगह है चंबा, मंडी, ठीक है, कुन्नूर, इन सभी जगहों पर भी सेफ्रॉन की खेती की जाती है। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई है सेफ्रॉन को लेकर के तो वो है पेम्पोर, जो जम्मू कश्मीर मतलब कश्मीर में आता है आपका। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर <coughs> सॉरी, एक और बात आपको बताऊं कि भाई ये जो कश्मीर का सेफ्रॉन है, खास करके ये पेम्पोर वाला, ये जो कश्मीर सेफ्रॉन है ना, इसको जीआई टैग भी मिल चुका है। कश्मीर सेफ्रॉन को जीआई टैग भी मिला हुआ है। देखो बात करें इसके सॉइल और क्लाइमेट की। अब देखो क्लाइमेट आ गया, सबसे इंपॉर्टेंट इसका क्लाइमेट ही है। पहले तो सॉइल को लेकर के चर्चा करें। सॉइल के लिए अगर हम बात करें तो फर्टाइल सॉइल चाहिए और खास करके ग्रेवल सॉइल हो। ग्रेवल समझते हो ना, सॉइल साइंस में पढ़ा होगा आपने, gravel, sand, silt, clay, gravel. तो ग्रेवल सॉइल हो चलेगा, लेकिन फर्टाइल होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए भाई? फर्टाइल सॉइल होनी चाहिए। एसिडिक हो तो और अच्छा है, एसिडिक सॉइल हो तो और भी बढ़िया है, बेस्ट मानी जाती है। अब बात करते हैं यहाँ पर क्लाइमेट की। तो देखो भाई <clears throat> ये क्लाइमेट ही सबसे बड़ी समस्या है जिसकी वजह से केसर की खेती सभी जगह नहीं हो सकती। एक तो भाई समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 1500 से लेकर के 2800 मीटर, इसको जो फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन मिलती है वो सी लेवल से कहाँ मिलती है? एबव दी सी लेवल, समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर? 1500 से लेकर के 2800 मीटर, यानी कि ये मान के चलिए पहाड़ी क्षेत्र में ही जाना पड़ेगा। प्लेन एरिया में तो इतनी ऊंचाई से मिल नहीं रही, समुद्र तल से ऊंचाई पर जाना है तो भाई आपको पहाड़ी क्षेत्र में ही जाना पड़ेगा। कितनी? 1500 से लेकर के 2800 मीटर ऊंचाई सी लेवल से, यानी पहाड़ी क्षेत्र पे आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पर फोटो पीरियड, फोटो पीरियड की अगर हम बात करें तो कम से कम मिनिमम से मिनिमम 8 से लेकर के 11 घंटे का तो फोटो पीरियड इसको चाहिए ही चाहिए। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फोटो पीरियड इसके लिए। फोटो पीरियड समझते हो ना, लाइट की रिक्वायरमेंट इसको चाहिए। फ्लावर इनिशिएशन के लिए इतना टाइम तो हर रोज का, यानी कि यहाँ पर जो लाइट रिक्वायरमेंट है इसकी, लाइट में कहें अपन तो बेसिकली जो सनलाइट रिक्वायरमेंट है इसकी कि इतनी रोशनी इसको मिलनी चाहिए, वो क्या है, 8 से लेकर के 11 घंटे तक की। कई कई जगह पर तो 12 घंटे भी मेंशन किया, ये मिनिमम बता रहा हूँ मैं, 8 से 11 घंटे पर डे, यानी कि 24 दिन, सॉरी 24 घंटे होते हैं, उन 24 घंटे में से 8 से 11 घंटे कम से कम धूप रहनी चाहिए, तब जाकर के इसमें फ्लावर आएंगे, इसमें फ्लावर इनिशिएशन होगा। हालांकि फ्लावरिंग जब इसमें आती है तो बहुत काफ़ी स्लो प्रोसेस होती है वो, इसमें जो फ्लावरिंग रहती है वो बहुत स्लो प्रोसेस है, बहुत धीमे धीमे अक्टूबर के महीने में आ जाती है। हार्वेस्टिंग करते हैं जाकर के जून अगस्त में जाकर के, जुलाई अगस्त में जाकर के। ठीक, टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन करता है। दिन के समय टेम्परेचर होना चाहिए 20 से लेकर के 25 डिग्री सेल्सियस का, ठीक है। वहीं नाइट, रात के समय अगर हम बात करें तो टेम्परेचर 5 से लेकर के 10 डिग्री सेल्सियस तक का होना चाहिए। वहीं बारिश की अगर हम बात करें, अब आप कहोगे सर बारिश की उम्मीद क्यों कर रहे हो वहाँ पर, वहाँ तो बर्फबारी होती है, लेकिन गर्मियों के मौसम में आप बारिश की उम्मीद कर सकते हो। तो 400 से लेकर के 450 mm तक की बारिश इसके लिए ठीक मानी जाती है गर्मियों के मौसम में, ड्यूरिंग द समर. और सीधी सी बात है, गर्मियों के मौसम में ही उम्मीद करोगे, विंटर सीजन में तो बारिश नहीं, बर्फबारी होगी, तो स्नो जो होती है वो कवर कर लेती है पूरे फील्ड को, कवर दी फील्ड। ये बेस्ट कंडीशन मानी जाती है इसके लिए। और ऐसी कंडीशन आपको कहाँ मिलेगी? सिर्फ पहाड़ों पर ही मिलेगी जहाँ पर बर्फबारी हो, जहाँ गर्मियों के मौसम में बढ़िया कड़ाके की सर वो मतलब आपको अच्छी ब्राइट सनशाइन मिले, अच्छी खासी गर्मी पड़े, और सर्दियों के मौसम में बढ़िया बर्फ़ की चादर से उड़ जाए। इस तरह का इसको क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए। तो ये इस तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन बेसिकली आपको यहीं मिलती है। और अभी कुछ और स्टेट है जहाँ पर फोकस किया जा रहा है, क्योंकि इसकी जो डिमांड है वो हमारे इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा है, प्रोडक्शन बहुत कम है, तो इसके प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए इसको और दूसरे स्टेट में, जैसे सिक्किम में जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, मेघालय में हम लोग जा रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश में भी इसकी खेती करना शुरू कर दिया है। खास करके सिक्किम पर फोकस किया जा रहा है, वहाँ पर इसकी क्लाइमेटिक कंडीशंस मैच हो रही हैं कुछ जगहों पर, अभी बताएंगे वो भी। <coughs> ठीक है भाई, अब नेक्स्ट चलते हैं इसके प्रोपागेटिंग मटेरियल पर। अब सीड तो इसमें बनने से नहीं रहे क्योंकि ट्रिप्लॉइड है, तो प्रोपागेटिंग मटेरियल, एक और मैं आपको बात बताऊं कि भाई ये होता है पेरिनियल। ये कैसी क्रॉप है? ये एक पेरिनियल क्रॉप है। तो भाई सीड की उम्मीद तो छोड़ ही दो, कब जाकर सीड बनेगी, कई साल लगेंगे इसको। पेरिनियल क्रॉप क्या होता है? जहाँ पर दो या दो से अधिक सीजन लगते हो या दो से अधिक साल लगते हो अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने में। और इसके बारे में मशहूर है कि भाई एक बार इस प्लांट को आप लगा दीजिए तो मान के चलिए आठ से दस साल तक इसके अंदर फिर फ्लावरिंग होती है, कंटिन्यू टू फ्लावरिंग, यानी आठ से दस साल तक ये फूल देता रहता है। इसमें ऐसा नहीं होता कि भाई आपने आज प्लांट लगा दिया तो अगले साल फिर से प्लांट लगाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। आपने एक बार प्लांटिंग कर दी तो बस आपका वो प्लांट वहीं पर रहेगा, लगभग आठ से लेकर के दस साल तक उसमें फूल आते रहेंगे और आप हार्वेस्टिंग उसकी करते रहो। यहाँ पर प्रोपागेटिंग मटेरियल है क्या? कॉर्म। वो कॉर्म मैंने आपको बताए थे, प्याज जैसे दिखते हैं। यहाँ पर इनके साइज की अगर हम बात करें तो ढाई से लेकर के पाँच सेंटीमीटर डायमीटर तक के होने चाहिए। कितने? ढाई से लेकर के पाँच सेंटीमीटर डायमीटर तक के कॉर्म सबसे बढ़िया माने जाते हैं, बेस्ट माने जाते हैं। ठीक है, अगर मैं कश्मीर की बात करूं तो इनकी कुछ वैरायटीज़ भी आती हैं। कश्मीर के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, वो तीन वैरायटी है इसकी कॉर्म की। कौन कौन सी वैरायटी है भाई वो तीन? देखो, एक तो है भाई इसकी आपकी एक्यूला, एक्यूला सेफ्रॉन, एक तो है एक्यूला सेफ्रॉन, ठीक है, एक है आपकी क्रीम सेफ्रॉन, एक है क्रीम सेफ्रॉन, और एक है आपका लच्छा सेफ्रॉन। ये लच्छा शब्द आप लोगों ने सुना होगा, लच्छा सेफ्रॉन। ये तीन इंपॉर्टेंट वैरायटी है, खास करके कश्मीर के अंदर बहुत पॉपुलर वैरायटी है कॉर्म की, एक्कुला सेफ्रॉन, क्रीम सेफ्रॉन और लच्छा सेफ्रॉन। ठीक है, और कुछ बातें हैं इसको लेकर के कि भाई बताओ इसमें प्लांटिंग डिस्टेंस बता दीजिए भाई, प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस क्या होगी, रो टू रो डिस्टेंस क्या होगी, डेप्थ हमको यहाँ पर कितनी रखनी है। देखो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो वो है 20 सेंटीमीटर, और सॉरी ये 10 सेंटीमीटर है, और रो टू रो जो है वो 20 सेंटीमीटर है, क्योंकि रो टू रो हमेशा ज़्यादा होता है। आप हमेशा याद रखना, कहीं पर भी कहीं पर भी कुछ दिया है, मान लीजिए आपको ऐसा कुछ दे दिया पैंतालीस इंटू बीस दे दिया, तो इसमें कंफ्यूजन होना है। हमेशा याद रखना पैंतालीस क्या होगी, रो टू रो होगी, बीस हमेशा क्या होगी, प्लांट टू प्लांट होगी। कम वाली हमेशा जो है वो प्लांट टू प्लांट होती है और ज़्यादा वाली जो रहती है वो हमेशा रो टू रो रहती है। डेप्थ की अगर हम बात करें तो छः से सात सेंटीमीटर इसकी हमको डेप्थ रखना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। <coughs> हाँ, इसमें सोइंग टाइम की अगर हम बात करें, सोइंग टाइम कि भाई कब करना है हमको जो बुवाई है, वो आप जुलाई से शुरू कर सकते हो, फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक। ये सबसे बढ़िया समय माना जाता है, जुलाई से लेकर के फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक का। कुछ लोग इसकी जून में भी कर सकते हैं, लेकिन जुलाई से लेकर के फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त सबसे बढ़िया समय माना जाता है इसकी सोइंग टाइम का। और सबसे अच्छी बात जो है ना, इसमें फ्लावरिंग टाइम बहुत कम है, मतलब फ्लावरिंग जो है ना वो इसमें स्टार्ट हो जाती है चार से पाँच महीने बाद ही, चार से पाँच भी नहीं, तीन से चार महीने बाद ही of planting, planting के तीन से चार महीने बाद, अगर मान लीजिए आपने जुलाई मिड में भी, अगर जुलाई के बिल्कुल मिड महीने भी अगर आपने प्लांटिंग कर दी है तो अक्टूबर मिड में, अक्टूबर के महीने में आपको फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि फूल आना शुरू हो जाएंगे कब? अक्टूबर के महीने में। तो फ्लावरिंग कब से शुरू हो जाती है भाई? अक्टूबर के महीने से फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो जाती है। लेकिन जैसे कि बताया कि फ्लावरिंग जो है वो काफ़ी स्लो प्रोसेस होती है, तो वो प्रॉपर तरीके से फ्लावर डेवलप होने में, बनने में लगभग आपका जुलाई से लेकर के अगस्त तक का महीना आ जाता है। जुलाई से लेकर के अगस्त लग जाता है। तो ये जुलाई से लेकर के अगस्त, और हमको इसमें हार्वेस्ट क्या करना होता है, सीड वगैरह तो हमको हार्वेस्ट नहीं करने, फ्लावर को ही तोड़ना है। तो ये बेस्ट टाइम माना जाता है हार्वेस्टिंग का, best time of the flower harvesting. फूलों को हार्वेस्ट करने का जो सबसे बेहतरीन टाइम माना जाता है वो यही है, जुलाई से लेकर के अगस्त तक का best time of the harvesting. अच्छा, हार्वेस्टिंग भी इसमें थोड़ी सी अलग थोड़ी मेथड की जाते हैं, हैंड से होता है, हाथों से अपन को तोड़ाई करनी है, लेकिन हमेशा सनराइज, सूरज जब उग रहा है उससे लेकर के सुबह दस बजे तक के बस इसी बीच में आपको हार्वेस्टिंग करनी हो है। ये बेस्ट टाइम है हार्वेस्टिंग का, ठीक है। तो आपको यहाँ पर करना क्या भाई, फ्लावर का कलेक्शन करना है। जो फ्लावर है आप उनको प्लक करोगे, यानी अपने हाथों से ही यहाँ पर, अ, फ्लावर को तोड़ लोगे और उनको कलेक्ट करोगे। उसके बाद ये जो फ्लावर है, इस फ्लावर में से आपको क्या निकालना है बाहर, सिर्फ और सिर्फ स्टिग्मा वाला पोर्शन, क्योंकि ये स्टिग्मा वाला पोर्शन ही आपका क्या है, सेफ्रॉन है, ठीक है। अब ये एज ए हम सेफ्रॉन का इस्तेमाल नहीं करते, इस स्टिग्मा वाले पोर्शन को फिर हम लोग सन ड्राई करते हैं, ठीक है। इसको कुछ लोग शेड में भी ड्राई कर सकते हैं, तो सन ड्राई करो या शेड ड्राई करो पाँच से सात दिनों तक, और उसके बाद फिर इनको पैकिंग के लिए भेज दीजिए, और कोई ज़्यादा झंझट इसमें है नहीं। एक और चीज़, जब हार्वेस्टिंग की जाए, यहाँ पर फ्लावर को जब आप तोड़ोगे तो यहाँ पर इस स्टिग्मा वाले पोर्शन को देख लेना कि इसका जो स्टिग्मा वाला पोर्शन है वो ब्राइट रेड कलर का या फिर ऑरेंज कलर का, हिंदी में कहें तो भगवा कलर का जब हो जाए ना तभी उसे हार्वेस्ट करना चाहिए। ये प्रॉपर इंडिकेशन है, स्टिग्मा का कलर अगर ब्राइट रेड या ऑरेंज कलर का हो जाए। इसके फ्लावर के अंदर अगर हम बात करें तो टोटल तीन स्टिग्मा होते हैं और तीन ही इसके अंदर मेल पार्ट भी है। भाई ये तो क्या हो गए, इसके फीमेल पार्ट हो गए, तो तीन ही इसके अंदर मेल पार्ट है, तीन ही इसके अंदर फीमेल पार्ट है। तो थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना, इसका जो मेल पार्ट है वो आपको येलो कलर का दिखता है, तो उसके येलो कलर में और इसके ऑरेंज कलर में कंफ्यूज नहीं होना, येलो कलर को अलग रखना है, जैसे आपको फ्लावर में दिखाया। ये देखो, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ना येलो कलर में, ये, ये है इसका मेल पार्ट। तो आपको ये हार्वेस्ट नहीं करना, आपको हार्वेस्ट करना है ये वाला, ये जो रेड वाला पार्ट है या ऑरेंज वाला पार्ट है, ये आपको हार्वेस्ट करना है, यही है आपका सेफ्रॉन, ठीक। तो यहाँ पर हार्वेस्ट किया जाता है और इंडिविजुअली बाय हैंड ही यहाँ पर एक एक सेफ्रॉन जो है वो अलग किए जाते हैं। फिर इन सेफ्रॉन को सुखा लिया जाता है और वही आपका केसर बन जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी, एक किलो केसर बनाने में कितने फूल लगते हैं पता है? डेढ़ लाख, 1.5 लाख फ्लावर। जब आप एक लाख फूल होंगे तब जाकर के उनसे आपको एक किलो, वन के जी सेफ्रॉन मिलेगा। यानी कि एक किलो सेफ्रॉन के लिए कम से कम डेढ़ लाख फ्लावर होने चाहिए। तो काफ़ी बड़ी <laughs> कह सकते हैं वो है टर्म हो गया कि भाई डेढ़ लाख फूल तोड़ोगे तब जाकर के एक किलो सेफ्रॉन मिलेगा। अगर मैं इसकी यील्ड की बात करूं तो वो भी कुछ ज़्यादा नहीं है, केवल ढाई के जी है, ढाई के जी सेफ्रॉन है पर हेक्टेयर से। एक हेक्टेयर में केवल आपको ढाई के जी सेफ्रॉन ही मिलता है। हाँ, एक और चीज़, जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पर जो स्टिग्मा वाला पोर्शन है वो आपने यहाँ से तोड़ लिया। अब ये जो स्टिग्मा आपने तोड़ा है, अभी तो ये फ्रेश है, तो फ्रेश फिर इसको आप सन ड्राई करोगे, सुखाओगे, सुखाने के बाद आपको यहाँ पर सेफ्रॉन मिलेगा। भाई जो फ्रेश स्टिग्मा होते हैं उसको अपन एज सेफ्रॉन यूज़ नहीं करते, उनको सुखाने के बाद करते हैं। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए फ्रेश स्टिग्मा पाँच के जी है, तब वहाँ जाकर के ये जो ड्राई स्टिग्मा है, सॉरी ये ड्राई पार्ट है, वो जाकर के एक किलो के बराबर हो पाएगा। तो पाँच किलो फ्रेश स्टिग्मा को अगर आप सुखाते हो तब जाकर के वो ड्राई वन के जी सेफ्रॉन में कन्वर्ट होगा। और ये सेफ्रॉन, ये जो प्लांट है ना सेफ्रॉन का, ये प्लांट कहा जाता है कि भाई हमारे प्लानेट पर, हमारे इस अर्थ पर सबसे ज़्यादा कीमती, मोस्ट वैल्यूएबल प्लांट माना जाता है। Most valuable plant on the earth, हमारी अर्थ पर, हमारे प्लानेट पर सबसे ज़्यादा कीमती प्लांट यही है। इसलिए ये जो सेफ्रॉन होता है ना, चूंकि रेड कलर का होता है इसलिए इसको red gold भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी कीमत जो है वो सोने के बराबर होती है। आज की अगर हम बात करें तो कीमत इसकी थोड़ी सी वेरिएशन करती है, दो से तीन लाख रुपया पर केजी। एक किलो सेफ्रॉन की कीमत कितनी है? दो से तीन लाख रुपए तक की है। यह है सेफ्रॉन की कीमत। और इसके बारे में कुछ जानकारी, अपने इंडिया में डिमांड क्या है और अपना इंडिया कितना कल्टीवेट करता है। हमारा इंडिया जो है वो सेफ्रॉन का कल्टीवेशन करता है छः से सात टन, बस। कितना? छः से सात टन। लेकिन हमारी डिमांड कितनी है मालूम है आपको? हंड्रेड टन, सौ टन हमारी डिमांड है, जबकि हम लोग कल्टीवेशन कितना कर रहे हैं? केवल छः से सात टन का। तो हमारे इंडिया के अंदर saffron cultivation कितना है? केवल छः से सात टन, लेकिन डिमांड है सौ टन की। तो सोचिए इस डिमांड को पूरी करने के लिए यहाँ पर हमको काफ़ी सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, यहाँ पर काफ़ी सारे इनिशिएटिव ज़रूरी हैं। जो अपना है, जो मिनिस्ट्री है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, उनका जो डीएसटी डिपार्टमेंट है, department of science and technology, उसने काफ़ी सारे इनिशिएटिव भी स्टार्ट किए हैं। Ministry of science and technology, ठीक है, इनके अंतर्गत जो डिपार्टमेंट आता है department of science and technology, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है DST, department of science and technology DST। इन्होंने इस डिमांड को फुलफिल करने के लिए इसके कल्टीवेशन को एक्सटेंड करने का सोचा है। कभी इसके कल्टीवेशन को और बढ़ाओ, सिर्फ जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में क्यों, बाकी की दूसरी जगह पर भी जाओ। तो यहाँ पर कुछ इन्होंने नॉर्थ ईस्ट स्टेट को चुना है और वहाँ पर भी शुरुआत कर दी है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट में इन्होंने मेन प्रेफरेंस दिया है किसको, सिक्किम को। एक तो सिक्किम को दिया है, ठीक है, मेघालय को दिया है और अरुणाचल प्रदेश को दिया। ध्यान रखना एपी यहाँ पर आंध्र प्रदेश नहीं है, हर एपी आंध्र प्रदेश नहीं होता, कुछ अरुणाचल प्रदेश भी होते हैं। तो सिक्किम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश, ये जो दो हैं आपके तीन स्टेट जो हैं, इन पर अभी फोकस किया जा रहा है। यहाँ पर इनको क्लाइमेटिक कंडीशन मिल रही है जिसमें सेफ्रॉन का कल्टीवेशन किया जा सकता है, तो यहाँ पर एक्सटेंड का काम चल रहा है। ये जो डीएसटी है ना आपका department of science and technology, इसके अंतर्गत एक ऑटोनॉमस बॉडी आती है, उसका नाम है north east north east centre for technology for technology application and research, for technology application and research. इन्होंने भी कोलेबरेट किया है एक यूनिवर्सिटी के साथ। यूनिवर्सिटी का नाम क्या है, botany and horticulture, botany and horticulture department of Sikkim central university. इसके साथ इन्होंने कोलेबरेट किया है और इन्होंने अभी एक दोनों ने मिलकर के एक पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है सिक्किम के एक गांव में, और इस गांव का नाम क्या है, Yong Yong, Y A U N G, sorry नाम ही बड़े अजीब हैं भाई, Y A U G, Yog Yog है, sorry not Yong Yong, Yog Yog, Yog Yog है कि योंग योंग है, नहीं योंग योंग ही है, Y A N G Y A N G, ऐसा ही कुछ नाम है भाई विलेज का। <laughs> साउथ सिक्किम में पड़ता है आपका ये योंग योंग। यहाँ पर पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है इसके प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए। तो इतनी सारी बातें हैं भाई सेफ्रॉन को लेकर के। अच्छा, सेफ्रॉन आता किस कैटेगरी में, क्या ये फ्रूट है कि प्लांटेशन है, क्या है? सेफ्रॉन को रखा जाता है स्पाइस की कैटेगरी में, मसालों की कैटेगरी में इसको रखा जाता है, ठीक है। तो ये हुआ भाई अपना saffron cultivation.